इस वीडियो में हम राजस्थान के प्रमुख लोक देवता देवनारायण जी के बारे में बात करेंगे। देवनारायण जी गुजरों के आराध्य देव है। ये गुजरों के आराध्य देव है और इन्हें भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। देवनारायण जी का जन्म गोंठ दड़ावत भीलवाड़ा में हुआ था तेरह सौ ईस्वी के अंदर। देवनारायण जी के पिता का नाम सवाई भोज है और देवनारायण जी का जो मेला है वो भाद्रपद शुक्ल सप्तमी व षष्ठमी को लगता है। भादवे की शुक्ल षष्ठमी और सप्तमी को इनका मेला लगता है। इनका जो प्रमुख मंदिर है देवनारायण जी का वो गोंड दड़ावत भीलवाड़ा में है। इनकी मृत्यु हुई देवमाली ब्यावर अजमेर में है। इनकी पत्नी का नाम पीपल दे है। देवनारायण जी के पत्नी का नाम पीपल दे है। देवनारायण जी का ऐसा माना जाता है कि जो मूल नाम है वो उदय सिंह था। उसके बाद इन्होंने जैसे संत अपने नाम चेंज करते थे, वैसे देवनारायण जी का नाम यानी उदय सिंह का नाम बाद में देवनारायण जी पड़ा। देवनारायण जी के जो मंदिर होता है इसमें कोई मूर्ति नहीं मानी जाती। ऐसा माना जाता है कि इसके मंदिर में ईंट की पूजा होती है। इसके अलावा देवनारायण जी के मंदिर कहाँ कहाँ है राजस्थान में, तो गोंड दड़ावत असिंद भीलवाड़ा में है। देवमाली ब्यावर में भी इनका मंदिर है जहाँ पर इनकी समाधि बनी हुई है। देवधाम जोधपुर या टोंक में भी है जहाँ पर देवनारायण जी का धाम माना जाता है। देवडूंगरी चित्तौड़गढ़ और नगला जहार भरतपुर, इन इन क्षेत्रों में राजस्थान के प्रमुख लोक देवता देवनारायण जी के प्रमुख मंदिर है। देवनारायण जी के जो फड़ होती है वो गुज्जर भोपों के द्वारा जंतर वाद्य यंत्र द्वारा बजाया जाता है या गाई जाती है। यानी गुज्जर भोपे क्या करते हैं, जंतर वाद्य यंत्र द्वारा देवनारायण जी की फड़ को गाते हैं। सबसे छोटी और सबसे जो बड़ी फड़ है वो किस लोक देवता की है, तो देवनारायण जी के जो फड़ है सबसे छोटी व सबसे बड़ी फड़ है। ऐसा इसलिए कहा गया है कि एक डाक टिकट है उसके ऊपर देवनारायण जी की फड़ छपी हुई थी, तो सबसे छोटी फड़ हो गई और वैसे लिखित रूप में सबसे बड़ी फड़ देवनारायण जी की होती है।